पोच पोच के थाक जाओ लेकिन बहुत पसीनेतर हो गाया है वहां हमको सरकार की तरफ से इतना पैसा मिल जाए साथ के माईले देती थी कंपनी शग माईले से सुभी साता है डीजल और दूसरे जो है ऐसा क्यों महिंद्रा पे जादा बल करके चलते हैं अपनी डारेट लगा तो उसमें किस्त भी निकल जाएगा ड्रावर बगेर माल जाता था साड़े साथ सुरूपे रेट था जी पच्छी सार बचेगा पहले और बाता था पहले बार मुड बनाएं हां ट्रक लेने को लुके लाफाली से डर लगता इसे बारे में नालेज भी लेना पड़ता है फ द्राइब टाड़ा का ब्रांड न्यू पच्छपन तीज डॉट एस इसलिए बना रहा हूं बार बार इसली बनाता हूं कि इसके पहले मैंने जो आपको बलकर बता है जैसे कि वह आप देखेंगे तो महिंद्रा का उतर बलकर खड़ा हुआ है महिंद्रा के बता है लेकिन टाड़ा के ब्रांड न्यू पच्छपन तीज डॉट एस पर एक दो तीन चार पांच्छे साथ नो दुनी अठार टायर है यह बाविस टायर में भी आता है यह नया है बिल्कुल यह ठार टायर में है बार बार इंजन तो बताने तो फाइदा ने 6.7 लेटर फिर भी बता नया है सिखंदर भाई है हमारे साथ उनसे में आपको मिल वाओंगा यह पूरा बलकर में बना हुआ है बलकर के बार में पहले बढ़ा चुक हूं मैं आपको केसे ब भराता कैसे नहीं भरता तो वीडियो आप देख लेना अभी मैं आपको बता हूं यह सिमेंट फेक्टर मे इसको अच्छा यह डारीट सिस्टूं कर रहा है यह सिकंदर भाई है हमारे सब्सक्राइब कहां कर रहने वाले हैं यूपी शुल्तानपुर के रहने वाले हैं तो जैसी के आप पर दोर सिकंदर रहें यहां पर यह कपसे चला रहा है तो अईसा जरूरी में जिसके पास तो में चल जाएगा आई किस तरीके से माल मिलता है? तो मतलब उसमें ऐसा रूरी नहीं है कि किसी के पास 45 होना जड़रो नहीं है लेकिन सिकंदर वाइए जैसे कि यह जो है बलकर अलग से बनवाना पड़ता होगा तो जैसे यह चेचिस है तो यह मेरे खाल से 40-45 लाग के बीच में आता है तो इसका आइडिया अपको बलकर कितने का बनता है लेकिन एक बार अगर अपने बलकर बनवा लिया तो फिर वो सिर्फ सेमेंट के ही काम में आएगा दूसरे काम में भी आएगा तो इसमें मैंने देखा है कि सेमेंट के लागा कुछ जाता है जैसे अभी यह चला सकते हैं तो इसके लिए टंकी हटाना पड़ेगा अभी जैसे फ्लाइस में चल रही है अभी इसके पर जैसे फ्लाइस नहीं आप चलाना चाहते हैं सेमेंट भी चला सकते हैं अगर मान लोग दोनों चीज पर अपने को नहीं मिल रही है तो यह पूरी टंकी हटा कि दूसरा जो ट्रेलर लेकिन उसके लिए फिर पांच-दस लाग फुर खर्च करना पड़ेगा तो ट Sverige वत्र Oo अच तो कित्मेने टाइम से आप इस अधर ये में ड्राइबर बाshe मैं मतलब लगब दस साल ही हो गए को दस साल में इसी कोई बड़ोतरी साइलरी में आप 13000 बाधा इंद ही जैसे छोटी गारी चलाते थे आप जी एक आडी बलकर नहीं चलाते थे अभी तो बलकर 3.3 साल ते इसमें 15,000 को उपर के शेलरी बढ़ी नहीं कि बढ़ाने चाहिए अच्छा इसके पहले कहां करते थे पहले हम गुजराच चलते थे शुरुआत कैसे करी थे आप मतलब जैसे इस लाइन में आने का कैसे सोचा था इस अपने लोग चलाते थे एसे पहले में कमपनी काम करते थे कैसे इसे का मण अच्छा बादए सरुए कि नाचा इस चलने काम करने थे पहलम है इसे तुरुए कि पुरेलये स और रखे और दोस यसे चेंशे अब और कंपने सरुए और जेटी कमपनीम करने थे गाड़ी में ये जुक्तविक आध बिल्टू सही बात है तो जैसे 10 साल आपने दियेस लाइन को तो क्या तजरुबब रहा आपको कैसी लगी लाइन और क्या आपको अच्छा लगा और क्या बुरा लगा बताईए अच्छा लगा सर की तोड़ा एक कि थोड़ा शुटम तो चलाना पड़ेगा सर दिखकत क्या अपने राज्य से दूसरे राज्य में जाते हुए तो कुछ थोड़ा सा ऐसा लगता हुआ कि यहां पर हम सेफ नहीं है उस तरीके से चीजे लगते हैं कोई भी हो एक साइकिल वाला भी जाता है वह भी डाड देता है तो उसको क्या बोल सकते हैं जाहिर से वात है तो आपने खुद में नहीं सुचा कभी ट्रक लेने का पहले जब अपने छोटी गाड़ी लाइन में घुसे थे एक बार मुड़ बनाएं ट्रक लेने को फिर उसके बाद क्या हुए बीच में ऐसा कई सिस्टम आ गए ताकि साला वो सिस्टम फेल हो गया तो फिर उसके बाद तो अभी उन तब कोई प्लान नहीं है ऐसा है आपके तजुर्वे के हिसाब से यह ड्राइवरी करने में थुड़ा बहुत इंसन पैसे कमा सकता है और ट्रक लेकर चलाने में जादा कमा सकता है सर देखो क्या है यह जैसे अपना गाड़ी ले लिए जैसे आप मुन तीन साल दो साल चार साल का जो हटा बने और डाल दियें उसके बाद फिर हो जाएगा तो फिन अपने हिसाब से चलेगी फिर तो पैसा है यह जो प्रिट रहता है तीन-चार साल का यह बड़ा उसको मेंटेन करना जरूरी है जरूरी है एक दो महीने भी इंसन इदर दर हुआ तो दि तो यह मतल़ क्या बहरा पढ़ता हो इसमें यहां जाया तो अब पढ़े करना चलो 30 ग्हालर जिखाब तो यहां एक साइट का 33 तर अला उदर से खाली आती यह जाएंगा रहें और इसे लोड करके सिमें फैक्टर में खाली करेंगे और वहां से खाली आई इसायगा तो से तिन्सो किलोमेटर का से तिन्सो किलोमेटर के साब से क्यों कि इसमें खर्चा को होता हुगा अन्दादम आपका पेमेंट डेट आए डीजल वागयरा का हबना रेजार के यह बूझा आज़ कर दर में चलो गारी का यह कह भी सब्सक्राइब हो गया है तो यह है उसके बाद अपने को सिल्लक देता है 27 रूप अच्छा इसे तो डेली राउंड मारते तो गाड़ी नहीं होते इदर भरती नहीं गाड़ी बहुत ज्यादा हो गई मार्केट में तो मतला फिर भी इमान कि जयने 24 पच्छेश जारी एक बच जाता है नहीं महीने के एक ट्रिप का अपने को तो नहीं बच आप पर नहीं बोल रहा हूं मैं जैसे चुर्ट माली गए उसको तो मतला रोज चल रहा है तो रोज का पच्छीज जार बच पहले पहले पृष्षज गाड़ी का जाथ तो अब यह जाते है अभी के जो है अब यह अभी अन्दलड हो गए टेन च्छाल रुपर यह तो मतलब जिन जो सेट लोगने लगा के रख रहा है कि जिनका टेली चल रहा है क्योंकि जादा तर मैंने देखा है क्रभून मना पर बहुत चंत लेने अपन डेली का अपन तो आराम से पाच-छे लाग रूप महीना बन रहा है तो उसमें किष्ट भी निकल जाएगा ड्रावर वगरा कभी सब निकल जाएगा महीने में आपने मान लो कि 20 दिन ही चल रही है दस दिन फिर भी नहीं माना तब इंसान अच्छा खासा निकाल लेगा लेकिन यह है कि शायद ट्रांसपोर्टर से इतने पहचान होना जरूरी है कि वहां गाड़ी अपनी अटेज हो जाए अटेज हो जाना चाहिए अटेज हो अब का कमपनी फिरूर बात कर लेंगे तो ट्रांसपोर्ट से कहींने जैसे आप ट्रांसपोर्ट में भी डाल के चलवाना चाहते हैं तर्स लेकिन था कद्या कर रहे हों अपना लेकिर द्रीट खाली कर रहे हैं अपना लेकर जा रहे रहे हैं मतलब मैं जो प्लांट यहां डारेट जले में पड़ता है इंद और के पास मनावरी डायुमर क् Maps ॐ यए विडियो में पुर्लीट करा चाल से कर सकते है और आप धहाने में प्टर के सकता है मैं तुप अब अब जीसे आप यहे चाधा ट्रक चाला बंकर यह खादा मिलकर नेंदाइसे में तो तो इसा मिलीज अबधकर क्यों छाहिए सब्सक्र Laurel फोची मिलाइची सब्सक्राइच्ए कि अछारते हैं लिए बर देती होगी तो क्या इससे जादा माली निकल जाता हुआ चला है आपने महेंद्रा के ट्रक करें जैसे हमारे गुरूब में जब जो चल रही है उन लोग पता लगता है जैसे अभी हमारा यह मना वहां से मनावर से हम जाते हैं एंटीपीसी जी तो हमारा एक सो भी साता है और दूसरे जो ह ट्रक पर बहुत कम देखने को मिलते हैं यह गाड़ी क्या है यह गाड़ी जानदार इसके इसमें ताकत ज्यादा बनती है यह वह पीछे चली जाएगी लेकिन यह गाड़ी पीछे नहीं जा सकती कहीं तो नोड़ा बहुत बढ़िया है पावर भी है और इसलिए डीजल भी ले रही जाना है उसमें बचस्यादा है ना मींटिनेंस है उसका अच्छा म की साफसे टाटा में जाधा पैसा आएगा मैंटिनेंस में ज्यादा लगेगा इसके मजल्दी काम नहीं आते टाटा में अच्छा आपने टाटा के लवाग और कोई से ट्रक चलाए इन 10 साल में आइसर चलाए है आइसर में छे चक्का चलाए थे चार साल चलाए उसकोजी गाड़ी आण ओभी साथ के माइले देती थे अगर आप उसमें थोड़ा सा लाइन मिना लेते हैं तो भी आप चला सकते थे जोड़ा जैसे अगर आपके पास गेरेंटी हो अच्छी या पीसिविल अच्छी हो तो कम से कम डाउन पेमेंट पर ट्रक तो मिल जाता है 50,000 एक लाग पर भी मिल जाता है तो उसको चलाता सकते हैं आप तो सर्ल लेकिन क्या है कि उसका फिंट जैसे आप उन एक लाग रुपे जमा करक तो इसको क्या है कि कम कम नहीं मांज चलो कितना नार्मल में पकड़ की चलो कम 38-40,000 रुपे महीने का रहेगा उसका पूर निकाल नहीं सकते है क्या है अपने और सिस्टम देखना पड़ेगा घर-परिवार कि क्या हुआ ही ले ठोड़ो है कि नहीं कि खाली जलाओ इसी को बर सब कुछ देखना पड़ेगा आप मेरे नहीं शादिश होता है तो घर पे और बच्चे तो आप ऐसा चाहेंगे कि आगे जाके इस लाइन में आपके परिवार में से क्या है तो ऐसा अगर कोई भी नहीं चाहेगा तो क्यों यह रीड के हैड़ी जो है अपने भारत की ट्रांस्पोर्ट वह आगे कैसे बढ़ेगी सर कैसे बढ़े क्या उसमें क्या इसमें कई सर्विस तो है नहीं आप उन्हों कुछ कर रहे हैं नहीं आप यह गाड़ी खड़ी कर द सब्सक्राइब के बाद कोई जिंदगी नहीं है जिंदगी नहीं है जब तक तुम्हारे सरीज में तागत है तब तक चलाओ नहीं तो आचा मैंने जाधा तर जो बुजर्ग रहते हैं जो ज़्यादा एज वाले हैं उनसे जब इंट्रेवी करता तो बोलते हैं कि हमी चला- आदक वियादी है कि फिर दूसरा काम होता नहीं है था था एक ट्रोंड वह सकते रोड़ हुद्सक्राइब करता यह में तो आप अगेले चलते हैं आप खाने पीने का घरते हैं और बनाते नहीं होते हैं तो से बाहर स्कंदर भै आप बिल्कुल अगेले अगेले चलने में अब जैसे अभी यहां के 1.5-2 km का है जाने तो डेली यहीं चलते हैं तो आप सोते हैं पर होगे अब यहीं आप जैसे हम यह गाड़ी में सोते हैं अब लोग अब लोग वाइनत तो अब ट्रक में ही पूरे सफर गुजर रहा है अकेले आज में है तो थोड़ा गाड़ी को भी थोड़ा साफ़ाई ज्यान देना पड़ता है जी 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 तही बात है वह यह गाड़ी में दिखा दूगाड़ी जैसे पहले भी दिखा चुका थोड़ा सा इसको छोटा कर सकते हैं क्योंकि बागी ट्रक में भी तो देते हैं इसमें अगर आता ही है ना चलिए बहुत-बहुत धन्यवाज सिकंदर भाई का बहुत-बहुत शुक्रिया हमारा साथ बाच्चित करने का वाइस यह था सिकंदर भाई के साथ हमारा पूरा ट सब्सक्राइब करना वीडियो को ज्यादा सब्सक्राइब करना जारू मुशना यह रहां करिभी समारा तो उन्य िच्कात प्रते हैं यह जह था स्वलाइगे बाण क्यूंहीं सबकर रिघूयोगे यह थीने किससेट ब scos झाल झाल झाल